Jeevan Utsah news की आज दिन भर की 10 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है।
हिमाचल की सुक्खू सरकार 17 मार्च को पेश करेगी पहला बजट। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली वर्तमान कांग्रेस सरकार का पहला वार्षिक बजट 17 मार्च को पेश होगा, जबकि 29 मार्च को पारित होगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र 14 मार्च से शुरू होगा और 6 अप्रैल को इसका समापन होगा। राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ला ने 14 मार्च से विधानसभा का बजट सत्र बुलाने की अनुमति दे दी है। इसके बाद राजभवन ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। हिमाचल के चंबा और कांगड़ा में लगे भूकंप के झटके। हिमाचल प्रदेश के चंबा के डलहौजी और कांगड़ा जिला के कई क्षेत्रों में भूकंप के दो झटके महसूस किए गए हैं। सोमवार देर रात करीब दस बजकर अठतीस मिनट पर आए भूकंप का मुख्य केंद्र चंबा जिले में जमीन के अंदर 10 किलोमीटर की गहराई पर था। भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर तीन दशमलव छह रही। झटके महसूस होने पर कई लोग अपने घरों से बाहर निकल आए। हालांकि भूकंप से किसी तरह के नुकसान की सूचना नहीं है। बाला सुंदरी मंदिर के चढ़ावे में 100 करोड़ की हेराफेरी, डीसी ने दिए जांच के आदेश। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले के त्रिलोकपुर स्थित माता बाला सुंदरी मंदिर के खजाने से 100 करोड़ की हेराफेरी के गंभीर आरोप लगे हैं। क्षेत्र के ग्रामीणों ने ये आरोप मंदिर न्यास समिति के अधिकारियों और कर्मचारियों पर लगाए हैं। डीसी को शिकायत के बाद ग्रामीणों ने पत्रकार वार्ता कर इसका खुलासा किया है। उपायुक्त रामकुमार गौतम ने बताया कि त्रिलोकपुर पंचायत के लोगों की मंदिर के चढ़ावे के चोरी मामले में शिकायत मिलने के बाद जांच के निर्देश जारी कर दिए हैं। हिमाचल में बनी कोलेस्ट्रॉल, मधुमेह सहित 16 दवाओं के सैंपल फेल। हिमाचल प्रदेश में बनी 16 दवाओं समेत देश भर की 45 दवाओं के सैंपल फेल हो गए हैं। केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण की ओर से जनवरी माह में कुल 1348 दवाओं के सैंपल देश भर के लिए गए थे, जिसमें 1281 सैंपल पास हुए हैं, जबकि सतासठ सैंपल मानकों पर खरे नहीं उतरे हैं। इनमें हिमाचल प्रदेश के औद्योगिक क्षेत्र बद्दी, नालागढ़, ऊना और जिला सिरमौर के काला अंब से सैंपल भरे गए थे, जिनमें 16 दवाओं के सैंपल फिर से फेल हो गए हैं। सुक्खू सरकार ने हिमाचल कर्मचारी चयन आयोग किया भंग। जेओआईटी पेपर लीक मामला सामने आने के बाद 26 दिसंबर 2022 से निलंबित चल रहे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग को सुक्खू सरकार ने भंग कर दिया है। मामले की जांच रिपोर्ट मिलने के बाद सरकार ने यह फैसला लिया है। मंगलवार को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि कर्मचारी चयन आयोग में बीते तीन साल से भर्ती परीक्षाओं के पेपर बेचे जा रहे थे। जांच रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है। इसको देखते हुए आयोग को भंग करने का फैसला लिया गया है।
बद्दी में पैकेजिंग कंपनी के ठिकानों पर आयकर विभाग की रेड। प्रदेश के जिला सोलन के औद्योगिक क्षेत्र बद्दी में स्थित ultimate flex pack limited company के ठिकानों पर आयकर विभाग ने दबिश दी। जानकारी के अनुसार आयकर विभाग के अधिकारियों की एक टीम सुबह बद्दी स्थित you flex packaging company में पहुंची। टीम के पहुंचते ही कंपनी प्रबंधन में हड़कंप मच गया। टीम ने कंपनी में अंदर जाने और आने वाले सभी रास्तों को बंद कर दिया। बताया जा रहा है कि आयकर विभाग की टीम कंपनी की ओर से टैक्स चोरी मामले में दबिश दी है। संजय सिंह चौहान राज्य सहकारी कृषि व ग्रामीण विकास बैंक के चेयरमैन नियुक्त। संजय सिंह चौहान हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी कृषि व ग्रामीण विकास बैंक लिमिटेड के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। चौहान जिला कांगड़ा के पालमपुर के सलोह गांव के निवासी हैं। संजय सिंह चौहान कांग्रेस के राज्य उपाध्यक्ष भी हैं और वह ब्लॉक कांग्रेस कमेटी सुलह के अध्यक्ष भी हैं। पूर्व में कांग्रेस के राज्य प्रवक्ता रह चुके हैं। हिमाचल में बंजर पहाड़ियों के वनीकरण के लिए चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा पौधारोपण। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने हिमपा में हिमाचल प्रदेश राज्य प्रतिपूरण वनीकरण कोष प्रबंधन और योजना प्राधिकरण की शासी निकाय की पहली बैठक की अध्यक्षता की। उन्होंने कहा कि वर्ष 2023-24 में हिमाचल प्रदेश कैंपा के अंतर्गत प्रदेश के बंजर वन क्षेत्रों के वनीकरण के लिए नई पहल की जाएगी। उन्होंने कहा कि छोटे क्षेत्रों के पौधारोपण के बजाय बंजर पहाड़ियों के वनीकरण के लिए बड़े क्षेत्रों में चरणबद्ध तरीके से पौधारोपण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हरित राज्य के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए बंजर वन भूमि के वनीकरण पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। भारत महिला टी ट्वेंटी के सेमीफाइनल में डकवर्थ लुईस नियम से इंडिया ने आयरलैंड को पाँच रन से हराया। भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने ग्रुप बी के अपने आखिर मैच में आयरलैंड को डकवर्थ लुईस सिस्टम मेथड से पाँच रन से हरा दिया है। इस जीत के साथ टीम इंडिया सेमीफाइनल में पहुंच गई है। इस ग्रुप से इंग्लैंड की टीम पहले ही सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। ग्रुप बी की अंक तालिका में फिलहाल इंग्लैंड तीन मैचों में तीन जीत और छह अंकों के साथ शीर्ष पर रहा है। उसे पाकिस्तान के खिलाफ आखिरी ग्रुप मैच खेलना है। लाहौल घाटी में बर्फबारी, प्रदेश में 22 फरवरी से मौसम रहेगा साफ। हिमाचल प्रदेश की लाहौल घाटी में मौसम ने फिर करवट बदली है। अटल टनल, रोहतांग सहित ऊंचाई वाले भागों में बर्फबारी दर्ज की गई है। बर्फबारी से घाटी में ठंडक बढ़ गई है। मौसम विज्ञान शिमला की ओर से आज मध्य व उच्च पर्वतीय जिलों के कई भागों में बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई गई है। 22 फरवरी से सभी भागों में मौसम साफ रहने की संभावना है। वहीं 25 फरवरी को फिर बारिश बर्फबारी की संभावना जताई गई है।